संयम साधना क्या है? आध्यात्पिक जीवन को प्राप करने की सबसे पहली और सरोपरधान सर्त यही है कि आपको अपने इंद्रियों पर संयम रखना है। इंद्रियों पर संयम रखना ही संयम साधना है। भारत वर्स का योग संसार भर में एक अदुत्तिय साधन पणाली माना गया है। सास्त्रों के अनुसार तो योग संसार की सबसे बड़ी सक्ती है और इसके द्वारा मनुष्य के लिए कोई भी कार असंभो नहीं रहता। आज के युग में आपने अनेक योगियों के आच्चेरे जनक चमतकार देखे होंगे। अब भी योगी एक-एक महिने तक की समाधी लगाते हैं। दिव विद्रिष्टी का परिचे देते हैं। सस्त्र, विश, आदी के प्रभाव को व्यर्थ करते देखे गए हैं। उनके आ लोगियों ने इन सक्तियों को कैसे प्राप्त किया? संयम साधना विधी के द्वारा। तो चलिए विस्तार से जानते हैं संयम साधना विधी क्या है? संयम साधना का अर्थ है इंद्रियों का विश्यों तक जाने से रोकना। इंद्रियां विश्यों की तरब भागती ही रह अगर आप किसी रास्ते से गुजर रहे हैं तो आपको सुन्दर भवन दिखाई पड़ सकता है, सुन्दर चेहरा दिखाई पड़ सकता है, सुन्दर काया दिखाई पड़ सकती है, सुन्दर कार दिखाई पड़ सकती है, आपको पता ही नहीं चलता कि जब आपने कहा सुन्द सुन्दर है तभी इंद्रियां दोड़ चुकी थी ऐसा नहीं कि सुन्दर है ऐसा जानने के बाद इंद्रियां दोड़ना शुरू करती हैं इंद्रियां दोड़ चुकी होती हैं दोड़ी हुई इंद्रियों का मिसकर्स ही सुन्दर है ऐसा मत सोचना कि आप सुन्दर चहरा द नहीं है और विचार में पता चलती है सुन्दर हमारी निस्पति है कारण नहीं सुन्दर की वज़े से कोई आकर्षित नहीं होता आकर्षित होने की वज़े से सुन्दर का निशकर्ष लेता है या हमारा बौधिक निशकर्ष है इंद्रियों ने तो अनुभो किया है आकर्ष नहीं कि जब आप किसी के सरीर को छूते हैं, तभी इंद्रियां छूती हैं, इंद्रियों के छूने के अलग-अलग मारग हैं, आख देखती है और छू लेती है, देखना आख के छूने का धंग है, सुनना कान के छूने का धंग है, इसपर्स हाथ के छूने का धंग है, ये सब इंद्रिया स्पर्स करती हैं, सुक्ष्म असपर्स दूर से हो जाते हैं, स्थूल असपर्स पास से करने पड़ते हैं देखिए सरीर से सब को नहीं छुआ जा सकता लेकिन एक perfume डाल कर बड़े सुक्ष्म तल पर गंध से सब को छुआ जा सکता है आवाज, गंद, ध्वनी, द्रश, दर्सन वे सब छूते हैं जब आप सज समर कर घर से निकलते हैं तो आप दूसरों की आँखों से छूए जाने का निमतरन लेकर निकलते हैं और अगर कोई आँख से ना छूए तो आप बड़े उदास लोटते हैं यनि आप यह चाहते हैं कि आपने जो यह सजा समरा है आपने जो यह तरह-तरह की साडियां, यह तरह-तरह की जोयलरी पहनी हैं लोग उन्हें देखें, उससे आपकी तरफ अट्रेक्ट हों आप लोगों को निमतरन दे रहे हैं कि वो आपको देखें और यदि ऐसा नहीं होता तो आप उदास हो जाते हैं यह दोहरा काम चल रहा है छूने का और छूये जाने का इंद्रियां प्रतिपल इस काम में संलगन है आपको पता भी नहीं चलता किया हो रहा है इंद्रियांग पूरे समय स्पर्स को लालाई और स्पर्स देने को आतूर होती है तो जिन व्यक्तियों को इंद्रियों को विश्यों तक जाने से रोकना है उसे इंद्रियों की इस सूक्ष्म उस्पर्स विवस्था के प्रती जागरूख होना पड़ेगा यह अत्यन्त सूक्ष मेवस्ता है आपको पता चलने के पहले ही घटित हो जाता है इंद्रिये का स्पर्स इतना सिग्रता से घटित होता है कि आपको पता ही नहीं चलता यह आपको तब पता चलता है जब यह घटित हो जाता है तुम्हारी आखें सिर्फ देख रहे हैं या स्पर्स भी कर रहे हैं इन दोनों में फर्क है फर्क कैसे पता चलेगा या ये बहुत बड़ा प्रश्न है अगर सिर्फ देखा हो तो पीछे कोई लकीर नहीं चूटेगी और अगर स्पर्स किया हो तो पीछे लकीर चूटेगी अगर सिर्फ देखा हो तो लोट कर नहीं देखना पड़ेगा अगर स्पर्स भी किया हो तो लोट कर भी देखना पड़ेगा अगर सिर्फ देखा हो तो स्मृति नहीं बनेगी अगर स्पर्स भी किया हो तो स्मृति बनेगी अगर सिर्फ देखा हो तो कल भी देखूं ऐसी अकांचा नहीं जगेगी अगर स्पर्स किया हो तो फिर फिर देखूं ऐसी अकांचा जगेगी आँख से सिर्फ देखने का काम लें उसपर्स करने का नहीं अब आप कहेंगे छूना और अस्पर्स करना तो विल्कुल एक ही बात है वही फर्क जो मैंने आँख के लिए कहा सिर्फ देखने का काम आँख से अस्पर्स करने का नहीं कान से काम सुनने का अस्पर्स करने का नहीं कोई आवाज कान सुनता है ठीक है लेकिन मीठी लग गई तो छूली गई फिर अकांचा जगेगी डिजायर पैदा होगी और आप कहेंगे मैं और और सुनू और सुनाई पड़े तो सपर्स हो गया इंद्रिये ने रस लेना सुरू कर दिया इंद्रिये सिर्फ उपकरण न रही मालिक हो गई इंद्रिये ने सिर्फ देखा नहीं इंद्रिये ने पकड़ भी लिया है इंद्रियों का इसी विशियों से छुटकारा दिलाना ही सैयम साधना है जो योगी इंद्रियों को विशय से तोड़ता है वो विशय और इंद्रिये के बीच इसपर्स को तोड़ता है किसी को देखना तो नहीं तोड़ा जा सकता देखने से और तोड़ने से कुछ फर्क नहीं पड़ता आँख से इसपर्स विधा होना चाहिए आपने देखा भी होगा कि यदि कोई लड़की शोट्स में आपके सामरे से गुजर जाती है तो आप उसे अपनी आँखों से सपर्स करने लगते हैं आपने कई लोगों को ऐसा करते हुए महसूस भी किया होगा यानि यदि आप आध्यात्म की उचाईयों को छूना चाहते हैं तो सयम साधना को आपको समझना होगा आपको सबसे पहले सपर्स से विदा लेना होगा यानि जो आप सब कुछ इस संसार में देख रहे हैं उसको सपर्स नहीं करना है क्योंकि आप किसी भी चीज को यदि सपर्स कर लेते हैं तो उसकी एक छाया आपके मस्तिक्स में बन जाती है आप जब भी देखें तब होस से यह भी देखें कि सपर्स हो रहा है कि नहीं आप यह देखें कि आप सिर्फ देख रहे हैं या सपर्स भी कर रहे हैं धीरे धीरे फासला साफ दिखाई पढ़ने लगेगा और साफ दिखाई पढ़ने से मैंने स्पर्स किया है या आपको महसूस हो जाएगा और जब आपको स्पर्स दिखाई पढ़ने लगेगा तभी आपको अनुवव हो जाएगा कि इंद्रिया जहां जहां स्पर्स करती हैं वहीं वहीं बंधन को निर्मित करती हैं जहां जहां सपर्स नहीं करती वहां वहां बंधन निर्मित नहीं होता सैयम साधना को साधने से पहले आपको एक सैयमी बनना होगा सैयमी क्या होता है सैयमी का अर्थ है जो इंद्रियों से उपकरण का काम लेता है भोग का नहीं सयमी का अर्थ है जो इंद्रियों से भोगना नहीं केवाल उपयोग लेता है यानि यदि आप अपने आँख से देख रहे हैं तो आप सिर्फ देख रहे हैं आप अपनी आँखों से किसी को सपर्स नहीं कर रहे हैं आप किसी चीज को सुन रहे हैं तो आप अपने कान से सिर्फ उस चीज को सुन रहे हैं ना कि उसे सपर्स कर रहे हैं अब कई लोगों के यह भी प्रश्ण हो सकते हैं कि सर सपर्स तो तभी होता है जब हम किसी को छूते हैं देखिए यहां आपकी मिध्या है कि आप उस्पर्स उसी को माते हैं जब आप किसी को छूते हैं आपने जब किसी इस्तरी को देखा और आपने अपने अंदर या धारना बनाई कि यह इस्त्री कितनी सुंदर है, कितनी कामुक है, तभी आपने उस इस्त्री को असपर्स कर लिया, भले ही आपने उसे छुआ ना हो, फिर भी आपने उस इस्त्री को असपर्स कर लिया, यानि सयमी का अर्थ हुआ, जो इंद्रियों से भोगता नहीं, केवल उपयोग लेता ह एक व्यक्ति ऐसा भी होता है जो असयमी होता है उसका अर्थ है जो इंद्रियों से उपयोग कम लेता है लेकिन इंद्रियों से भोगता जादा है ऐसे ही लोग समाज में विदंडता करते हैं समाज में हो रही गलत चीजों के प्रती सहान भूती दिखाता है वह अपनी आखों से ही इतना भोग विलास्त कर लेता है कि उसे स्पर्स करने की आवशकता ही नहीं है आपने देखा भी होगा कि आपकी समाज में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके बारे में या कहा जाता है कि इस व्यक्ति की नजर खराब है क्योंकि उसने अपनी आखों से ही उस चीज को पर्स नहीं कर पा रहा था आख से भोगना उस पर्स करना उपयोग नहीं है भोग है भोग बंधन है उपयोग बंधन नहीं है इसलिए तो कहा जाता है कि यदि आपने किसी वस्तु का भोग कर लिया है तो अभोग बंधन है जबकि अगर उस वस्तु का आपने उपयोग किय तो प्योग बंधन नहीं है आपने कोई चीज खाई और उसके स्वात को मन में बिठा लिया अर्थात आपने उस वस्तू का भोग कर लिया आपकी बार बार इच्छा होगी कि आप उस वस्तू का भोग करें लेकिन यदि आपने उस वस्तू का भोग सिर्फ अपनी भूख मिट आने के लिए किया है तो आपको उसके बारे में बार-बार सोचने की आवशक्ता ना पड़ेगी तो इस इसपर्स की सूक्ष मेवस्था को इसमन रखने मात्र से आप सैयम साधना में उतरने लगते हैं और जब आप अपने पर सैयम कर लेते हैं तो आपका आध्यात्म वैसे ही सफल होने लगता है देखे बहुत से लोग यह कहते हैं कि मैं दमन द्वारा सैयम कर लूँगा देखिए सप्रेशन सैयम नहीं है और ना ही दमन सैयम है सहयम तो जागरन है, होस में आना ही सहयम है, रिमेंबरी ही सहयम है, इसमृती ही सहयम है, इसको प्रियोग करके आप देख सकते हैं, जब भी आप सहयम का प्रियोग करेंगे, तब आप समझ पाएंगे कि सहयम की सक्ति कितनी है और यह आध्यात्म की दुनिया में कितनी आवश् बस फर्क यह होना चाहिए कि सैयम दमन द्वारा ना हुआ हूँ यह आपके मन की सुभावी घटना है अगर आप यह करते हैं तो आपको सैयम की पहली घटना घट जाएगी अर्थात विशियों तक इंद्रियों का रस तिरोहित हो जाता है विशय तक इंद्रियां जाती हैं प्योग के लिए भोग के लिए नहीं तो आशा करता हूँ सैयम साधना विधी के बारे में आपको जानकर अच्छा लगा होगा विडियो पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आपके अगर कोई भी कोशन्स हैं तो नीचे कॉमेंट सेक्षर में अवज से पूछिएगा मिलता हूँ किसी और विडियो में किसी और नई विधी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमशकार